आप लोगों ने एक चीज तो कभी न कभी ज़रूर सुनी होगी कि लड़कियों को आदी रात में अपने बाल खुले नहीं रखना चाहिए क्या फिर लड़कियों को आदी रात में शीशे में नहीं देखना चाहिए इतर नहीं लगाना चाहिए लेकिन ये सबकी वजय क्या है ये सबका रीजन क्या है वो आपको आज इस वीडियो में पता चलेगा आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूँ जो आपको काफी देर तक शौक में रख सकती है क्योंकि ऐसी बाते ज़्यादा बाहर आती नहीं एन अगर आप भी जाती है तो लोग इसे मानने के लिए रेडी नहीं होते है उनको लगता है कि ये सिर्फ रफ़ा है ये सिर्फ कहानिया है लेकिन आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो सच है आज की ये कहानी मुंबरा शहर के बारे में है मुंबरा शहर मुंबय और ठा आने के आसपास में पड़ता है ये कहानी वहां के एक 19 साल की लड़की के बारे में वो 19 साल की लड़की ने आधी रातों में क्या-क्या चीजे जहली है क्या-क्या चीजे उसके साथ हुई है ये सारी चीजे सुनके आप बहुत जादा खौफ में आ सकते हैं आप बहुत जा होती है यह कहानी शुरू होती है आज से 22 साल पहले साल 2001 में जहां पर मुम्रा में एक मुस्लिम फैमिली रहा करती थी जो कि सिर्फ एक 2BHK का घर था एक फ्लैट था अपार्टमेंट वहां पर तीन लोग रहा करते थे तसनीम कैज और उनकी 19 साल की बीटी अम्रीन अम्रीन एक बहुत ही जादा खुबसूरत लड़ी की थी जो घली के लड़के लोगहों बार उसमें लोग उसी के खुबसूरती के बारे में बात किया करते थे। उसके घर पे रिष्टो की लाइन लगा रहती थी। एक बार तो अमरीन की शादी भी फिक्स हो गई, सब कुछ डन, सगाई हो गई। शादी का मंडप सजा था अम्रीन भी मंडप में ही बैठी थी अचानक से जब बारात आने वाली थी तब भी किसी ने ये ख़बर आके दे दी कि आपका होने वाला पती मर चुका है मर चुका है अब ये शादी नहीं हो सकती अम्रीन और उसके घर वाले बहुत ही ज़्यादा शौक में थे क्योंकि ये एकदम नई नई बात थी उनकी सब के सब शौक में थे अम्रीन ने ये सारा हाथसा अपने दिल से इतना ज़्यादा नहीं लगाया था क्योंकि ये एक अरेंज मैरिज थी अम्रीन उस लड़के को जानती तक नहीं थी दोनों एक दूसरे को बिल्कुल भी नहीं जानते थे फिर से अम्रीन के माबाप ने कुछी महिनों बाद इस हाथसे के एक नया लड़का ढूनना चालो कर दिया कि इस हाथसे के वज़े से हम ये शादी तो नहीं रोक सकते हम अपनी बच्ची को कुवारी थोड़ी रख सकते हैं उन्होंने एक नया लड़का देखना चालो के हैं अम्रीन का ही एक दोस्त अबरार अम्रीन को बहुत ज़्यादा पसंद करता था शुरू से अम्रीन भी अपरार को बहुत ज़्यादा लाइक करती थे दोनों एक दुसरे से देखते देखते बहुत ज़्यादा ख्लोस हो गए थे एक दुसरे से प्यार करने लगे थे एंड बस अभी शादी ही एक बच गई थे बस शादी ही बस अभी होना बागी था शादी जिस दिन होने वाली थी, उससे एक दिन पहले, अबरार की गाड़ी खाए में पड़ी मिली, अबरार की भी मौत होगी, सेम उसी तरीके से, जिस तरीके से, पिछले दूले की मौत होई थी, शौकिंग, इस हाथसे को अमरीन ने अपने बहुत ही ज़्यादा दिल पे ल अमरीन के माबाप भी बहुत ही ज़्यादा टेंशन में आ गए थे, कि यह सब कुछ क्या हो रहा है हमारी बच्ची के साथ, किसी को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, एंड इतने डिप्रेशन में आके, अमरीन ने एक दिन अपने माबाप को जाके एक बात बताई, कि मैं गलत तरीके से, मुझे ऐसा लगता है कि कोई तो है आसपस, बस मुझे दिखता क्यों नहीं है, यह मुझे समझ नहीं आता है, लेकिन मुझे महसूस जरूर होता है, मुझे महसूस होता है, हर रात को, मुझे पहले लगता था कि यह कोई वहम है मेरा, लेकिन मुझे धिरे- यह चीज रियलाइज हो रही है कि शायद से मेरे कमरे में कोई तो और रहता है कोई तो है बस मुझे दिखता नहीं है अम्रीन के माबाप ने यह बातों को बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लिया उन्होंने सोचा कि शायदे डिप्रेशन में है कुछ भी सोचे जा रही है तो यह सारी चीजों को उन्होंने अवाइट के अब इस बात को कुछ महीने गुजर चुके थे एंड अम्रीन के लिए शादी के लिए रिस्ते भी आने बंद हो चुके थे कोई भी नहीं चाहता था कि उनका बच्चा अम्रीन से शादी करें क्योंकि ऐसी अफ़ा उड़ चुकी थी कि जो भी लड़का अम्रीन से शादी करेगा उसकी मौत डेफिनेटली आनी ही है लेकिन ये सारी चीज़ अब उसके माबब को बहुत जादा टेंशन देने लग दे थी कि ये सारी चीज़े हो गया रही है शादी के रिष्टे क्यों नहीं आ रहे है जबकि अमरीन इतनी ज़्यादा खुबसूरत है इतनी ज़्यादा अच्छी है तो ये सब कुछ उसके साथ क्या हो रहा है तो उनों ने अमरीन को एक दरगा में लेके गए मीरा दतार दरगा जो कि मुंबई में है काफी ज़्यादा है क्या फिर उस दरगा के बाबा ने उस फैंबली मेंबर को एक बात बताए कि आपकी बीटी आपको इतने समय से उतने महिनों से जो आपको बात कह रही है वो सब बात सच रात में उसके बिस्तर के बाजू में आके जो इनसान बैटता है जो是 शायद से कि जितने भी रिष्टे टूटे हैं जितनी भी शादिया टूटी है जितने भी लोगों की मौत हुई है वो सब के पीछे किसी और का नहीं इसी जिन का हाथ है वो आपकी बेटी को बहुत ही ज्यादा चाहता है वो आपकी बेटी को हाथ से जाने नहीं देना चाहता यह सब के पीछे वॉच्जे नहीं है फिर उस बाबा ने अपने कुछ तोटके आजमाने के बाद अमरीन के घरवालों को कुछ बात बताई कि मुझे कुछ चीजिशे अभी जाके पता चली है अमरीन बारे में कि अमरीन की एक बहुत ही ज्यादा बुरी आदत है इस आदत के वज़े से ही अमरीन आज इस हालत में आप पुछी है एन वो आदत कुछ इस तरीके की थी कि अम्रीन शाम के समय पे नहां दो के अपने बालों को खुला रखके भार जाया करती थी एक बहुत ज़्यादा strong perfume यूज करके एक इत्र का इस्तमाल करके एन वो जिस जगह पे जाती थी वो एक दम ही ज़्यादा सुमसांग हुआ करती थी वो अपने दोस्तों के साथ भले ही जाया करती थी वहाँ पे लिकिन यह जो सुगंध होती है उस इत्तर की इतनी ज़्यादा strong जब अम्रीन मेकप वगेरा करके बालों को खुले रखके इसे सुमसांग जगह पे जाती है उसी जगह पे किसी ना किसी जिन ने अम्रीन को अपना शिकार बना लिया उसको अम्रीन बहुत ज़्यादा पसंद आ गई उस समय इसलिए वो अभी इतना ज़्यादा connected हो गया है उससे अब जब अम्रीन उस जिन का शिकार बन चुकी है तो उस जिन ने भी मन ही मन में अम्रीन से शादी कर ली है मतब मन ही मन में उस जिन ने ये चीज़ मान ली है कि अभी अम्रीन मेरी है मैं जो चाहिए इसके साथ कर सकता हूँ एन आज हर रात को जब भी अम्रीन को ये चीज़े महसूस होती तो वो जो जिन रहता है वो अम्रीन के पास उसी फितरत के साथ आता है एक पती के फितरत से कि हाँ अब ये अम्रीन मेरी है, मैं इसके साथ कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी. तो उस मौलवी ने कहा कि अभी आपको जल से जल अम्रीन का इलाज शुरू करना होगा, वन्ना वो जो जिन है वो और ज़्यादा अट्रेक्टेड होता जाएगा अम्रीन के साथ, वो उसको किसी और की होने नहीं देगा, या फिर वो खोद अम्रीन की जान ले लेगा, तो आपको जल से जल कुछ ना कुछ तो जरूर करना पड़ेगा, ये बाते सुनने में बहुती जादा अन्रियल लगता है, ऐसा लगता है कि ये सिर्फ एक कहानी जैसा साउंड कर रहा है, ये इस चीजे सिर्फ मन घड़न है, ऐसा रियल में नहीं हो सकता, लेकिन एक बात सुनके मुझे भी ताजुभ हुई थी, कि ये बाते असल में सच है, असी बहुत सारी धार्मिक किताबों में भी लिखा गया है, कि ये जो जिन होते, जो जिननात होते, ये भी अपनी फैमिली शुरू कर सकते हैं, ये जो spirits होती है, ये जो आत्मा होती है, किसी के भी साथ अपना संबंद बना सकती है, अपने रिष्टे बना सकती है अगर उनकी इच्छा होई तो, ये possible है, एन जो भी चीजे उन धार्मिक किताबों में लिखी गई थे, वो ही चीज अमरीन के साथ होई थे, same to same case था अमरीन क आज भी कुवारी है, उसकी शादी नहीं हुई, उस जिन ने शायद से खरने ही नहीं दी, उस 19 साल की लड़की की जिन्दगी बरबाद हो गई थी उसी दिन के बाद जब उस जिन का पहली बार सामना हुआ था, अमरीन के साथ तो, आज भी उली बात बताई जाती है कि अमर तो और भी बहुत सारी चीज़े होगी, जो हमें बताया नहीं गया, या फिर हमें सुनने नहीं मिली अभी तक, या फिर उस फैमिली मेंबर्स ने हमें बताना नहीं समझा, ये जो कहानी है, मुझे और किसी ने नहीं, बलकि खुद अमरीन की मान ने सुनाई थी, बस अमरीन इनकी तस्वीर में नहीं बता सकता हूं उस फैमिली की तस्वीर दिखानी की मुझे पर्मिशन नहीं है उन्हें ऐसी बहुत सारी और भी बाते हैं जो कि मैं आपको बता सकता हूं लेकिन ये उस घरवालों के लिए शरम की बात होगी उनकी प्राइविसी को हाम करना ये हमारा काम नहीं है उनकी बेस्ती हम नहीं कर सकते हैं किसी भी माबाप के लिए बहुत बड़ा टॉचर होता है जब उनकी एक इकलौती लड़ी घर पे अकेली बैठी रहती है रात को किसी एक बहुत ज़्यादा खराब चीज़ का सामना करती है जब उनकी बेटी अपना फैमिली नहीं शुरू कर सकती बस ऐसे ही शांत अपने घर पे बैठी रही तो माबाप के लिए बहुत बड़ा टॉचर होता है बहुत बहुत जादा उनको भी दुख होता है लेकिन अभी आपके भी मन में ऐसे बहुत सारे सवाल आ रहे रहेंगे कि अमान भाई अगर अमरीन के रहें बतलू कर अभी हैं है और फूर फैनलें दो कि दूसरी वाले जिन होते हैं इसल में सबसे ज्यादा खतरनाग होते हैं हौँआशी किसी की पिढ़ने वो कोई भी कितना भी बड़ा आद्मी हमकर के लिए को फरक नहीं पड़ता है वो बहुत selfish होते हैं अपने इंसान के लिए अपने प्यार के लिए लेकिन हम इनसे बज़ भी तो नहीं सकते हैं क्योंकि ये लोग हमें दिखते नहीं हैं सिर्फ महसूस होते हैं अगर ये आपको महसूस होने लग गये तो एक चीज़ समझ जाईए कि अभी आप में और अम्रीन में कोई भी फरक नहीं बच चुका है क्योंकि ये जो जिन्नात होते हैं, ये जो शैतान होते हैं, ये जो खबीस होते हैं, ये एक इनसान को तभी महसूस हो सकता है, जब वो आपसे बहुत जादा करीब हो चुके होते हैं, या फिर वो खुद चाते हैं, कि हाँ आप ये मुझे भी महसूस करें, अगर आप उन्हें पर भार जा रहे हो तो एक चीज़ का ध्यान रखिए कि आपके बाल खुले नहीं होने चाहिए आपके उपर कोई स्ट्रांग प्रफिय। नहीं होना चाहिए को यह चीज़ उन्हें बहुत अट्रैक करते हैं इस नहीं की अपनी खुशभू उतनी जहाद यहांदा त्रैक्टिव समझते हैं यह खोद आपसे इशारा ले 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 आप से यह इंस इस इसारा दे रहा है इस जुड़ने के लिए अगर आप किसी भीड जैसी इलाके में जा रहे हो तो ठीक है वहाँ पे आप इतर लगाईए कुछ भी करें कोई दिक्कत नहीं होगी लेकिन अगर आप किसी विराने जगा पे जा रहे हो जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अंधेरा है और वो भी रात में तो उस्वक संभल के रहे इतर ना ही लगाईए तो ज़्यादा बहतर होगा और न क्या पता अगली कहानी आपकी ना बन जाए शुक्री रहे